हेलो दोस्तों, स्वागत है आप सभी का merge study point में। दोस्तों आज हम बात करेंगे भारत के राष्ट्रीय ध्वज से संबंधित महत्वपूर्ण प्रश्नों के बारे में। दोस्तों इसमें टॉप फाइव MCQ क्वेश्चनों को रखा गया है जो सभी महत्वपूर्ण परीक्षाओं में पूछे गए हैं। तो चलते हैं प्रश्नों की ओर। क्वेश्चन नंबर एक, राष्ट्रीय ध्वज में लंबाई और चौड़ाई का अनुपात कितना होता है? दोस्तों हमें बताना है कि जो हमारा राष्ट्रीय ध्वज है तिरंगा, उसमें लंबाई और चौड़ाई का जो अनुपात है वो कितना है? तीन अनुपात दो, दो अनुपात तीन, एक अनुपात तीन या फिर तीन अनुपात एक। तो दोस्तों इसका आंसर हो जाएगा तीन अनुपात दो, यानी ऑप्शन फर्स्ट इसका राइट आंसर हो जाएगा। लंबाई और चौड़ाई का जो अनुपात है वो है तीन अनुपात दो। इसके अलावा दोस्तों अगर हम बात करें कि राष्ट्रीय ध्वज का डिजाइन किसने तैयार किया था, तो अगर हम अपने राष्ट्रीय ध्वज के डिजाइन की बात करते हैं तो नाम आता है पिंगली वेंकैया जी। इन्होंने ही राष्ट्रीय ध्वज का डिजाइन तैयार किया था। इसके अलावा दोस्तों हम देख सकते हैं ये है हमारा राष्ट्रीय ध्वज तिरंगा, देख सकते हैं आप, जिसमें तीन पट्टियां हैं, तीन रंगों की पट्टियां हैं। दोस्तों ऊपर की जो पट्टी है लाल यानी केसरिया पट्टी, वो शक्ति साहस का प्रतीक है, यानी शक्ति साहस और बलिदान का प्रतीक है। अगर हम बात करें दोस्तों बीच वाली पट्टी जो कि सफ़ेद रंग की होती है, सफ़ेद रंग यानी ये क्या दिखाता है, ये शांति और सत्य का प्रतीक है, शांति और सत्य को प्रदर्शित करता है दोस्तों सफ़ेद रंग। अगर हम बात करें हरे रंग की तो ये उर्वरता, उपज यानी हरी, उर्वरता यानी उपज और हरियाली का प्रतीक है दोस्तों हरा रंग। तो इन तीनों रंगों से भी प्रश्न पूछे जाते हैं कि कौन सा रंग किस चीज़ का प्रतीक है। इसके अलावा दोस्तों हम बात करें तो बीच में देख सकते हैं आप ये चक्र है जिसमें कि चौबीस तीलियाँ होती हैं, इसे अशोक चक्र कहा जाता है। तो दोस्तों इसके रंग की बात करें तो इसका जो रंग होता है वो होता है नीला रंग, जो कि देश की, देश को प्रगति की ओर ले जाने के लिए हमें प्रेरित करता है। चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर। भारत का राष्ट्रीय ध्वज संविधान सभा द्वारा कब अपनाया गया था? बाईस जुलाई उन्नीस सौ सैंतालीस, छब्बीस जनवरी उन्नीस सौ पचास, छब्बीस जन नवंबर उन्नीस सौ उनचास, छब्बीस नवंबर उन्नीस सौ पचास। तो दोस्तों हमें बताना है कि संविधान सभा जो थी हमारी, उसने हमारे राष्ट्रीय ध्वज को कब अपनाया था? तो इसका आंसर हो जाएगा बाईस जुलाई उन्नीस सौ सैंतालीस। इसके अलावा नेक्स्ट क्वेश्चन पर देखते हैं हम, अशोक चक्र में दो तीलियों के बीच कितने डिग्री का कोण स्थित है? हमें बताना है जो हमारे राष्ट्रीय ध्वज में अशोक चक्र है उसमें जो तीलियां हैं उनमें दो तीलियों के बीच कितने डिग्री का कोण स्थित होता है? पंद्रह डिग्री, बीस डिग्री, पच्चीस डिग्री या फिर दस डिग्री। तो दोस्तों इसका आंसर हो जाएगा पंद्रह डिग्री, यानी जो तीलियां हैं उनमें प्रत्येक दो तीलियों के बीच पंद्रह डिग्री का कोण होता है। ऑप्शन फर्स्ट इसका राइट आंसर है। इसके अलावा दोस्तों अगर हम बात करें कुल तीलियों की तो इसमें कुल चौबीस तीलियाँ होती हैं अशोक चक्र में।
और इसका जो रंग है वो हम बता चुके हैं दोस्तों, इसका जो रंग है वो नीला है। चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर। इस पर जाने से पहले दोस्तों इसे भी हम देख सकते हैं कि जो हमारा अशोक चक्र है, ये देख सकते हैं आप, ये जो हमारा अशोक चक्र है जो हमारे राष्ट्रीय ध्वज में है वो अशोक स्तंभ से लिया गया है। ये अशोक स्तंभ है जो कि सारनाथ में स्थित है। अशोक चक्र सारनाथ स्थित अशोक स्तंभ से लिया गया है, यानी हमारे जो राष्ट्रीय ध्वज में अशोक चक्र आप देखते हैं वो इसी अशोक स्तंभ से लिया गया है। चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर। किस कमेटी की सिफारिश पर आम लोगों को भी वर्ष के किसी भी दिन ध्वजारोहण का अधिकार मिला? सिन्हा कमेटी, बी एन खरे समिति, वेंकट समिति या फिर इनमें से कोई नहीं। तो दोस्तों इसका आंसर हो जाएगा सिन्हा कमेटी। सिन्हा कमेटी की सिफारिश पर ही आम लोगों को भी वर्ष के किसी भी दिन सम्मान के साथ ध्वजारोहण का अधिकार मिला। ऑप्शन फर्स्ट इसका राइट आंसर है। दोस्तों आप देख सकते हैं 26 जनवरी 2002 आम नागरिक भी सम्मान के साथ ध्वजारोहण कर सकते हैं, यानी 26 जनवरी 2002 से आम लोगों को भी सम्मान सहित ध्वजारोहण का अधिकार मिल गया था। नेक्स्ट क्वेश्चन, भारतीय ध्वज संहिता को कब से लागू किया गया? 26 जनवरी 2002, 26 जनवरी 2001, 26 जनवरी 2004, 26 जनवरी 2005। तो इसका आंसर हो जाएगा दोस्तों 26 जनवरी 2002। हमारी जो भारतीय ध्वज संहिता है उसे 26 जनवरी 2002 से लागू किया गया था। इसके अलावा अगर हम बात करें दोस्तों पुराने नाम की, तो पहले इसे ध्वज संहिता भारत इस नाम से जाना जाता था और 2002 में इसे भारतीय ध्वज संहिता के नाम से ये लागू हो गई। इसमें राष्ट्रीय ध्वज से संबंधित अगर दोस्तों अगर बात करें हम कि इसमें है क्या, यानी भारतीय ध्वज संहिता में है क्या, तो इसमें राष्ट्रीय ध्वज से संबंधित नियमों का वर्णन है और इसे 2002 में लागू किया गया था। ऑप्शन फर्स्ट इसका राइट आंसर हो जाएगा। तो दोस्तों ये थे राष्ट्रीय ध्वज से संबंधित महत्वपूर्ण प्रश्न जो परीक्षाओं में अक्सर पूछे जाते हैं और वैसे भी हमें अपने राष्ट्रीय ध्वज से संबंधित इन तथ्यों को जानना आवश्यक है। तो दोस्तों वीडियो अच्छी लगी हो तो वीडियो को लाइक कर दें, सब्सक्राइब कर दें चैनल को। धन्यवाद दोस्तों।